जय हिंद दोस्तों, <clears throat> हमने आपको पढ़ा रहा था फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकार। मूल अधिकार में समानता का अधिकार हमने पढ़ा दिया था। समानता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है? चौदह से अठारह तक समानता का अधिकार है। इसके बाद स्व, इसका स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस तक है। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस तक। अनुच्छेद इक्कीस तक पढ़ा दिए थे आपको। अनुच्छेद इक्कीस में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, तो क्या पढ़ाए थे? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। प्राण दैहिक स्वतंत्रता में है लाइफ, प्राइवेसी और हेल्थ, इसके बारे में पढ़ा दिए थे आपको। और इसी में, इसमें है कि इक्कीस में किसी की जान हम नहीं ले सकते। जब किसी की जान नहीं ले सकते, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और बी एन राव में बहुत जबरदस्त बहस हुई। तो अब इस बहस से जब ये हुआ कि जब कोई किसी का जान ले लेगा तब फांसी तो होगी ही नहीं, तो इसके लिए अनुच्छेद 22 को बनाया गया। अनुच्छेद 22 है निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण, इसके लिए तो अब पढ़ा रहे हैं निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण, अनुच्छेद 22। ठीक, देखिए अनुच्छेद 22 कहता है निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण। इसमें दो टाइप के हो, दो टाइप के होंगे, एक दंडात्मक होगा, एक निवारक निरोध। इसका मतलब क्या, एक है अपराध करने के बाद, <clears throat> अपराध यह होगा अपराध के बाद, और एक है निवारक अपराध के पहले, जैसे अपराध करने से पहले। इसमें क्या होगा देखते हैं, तो पहले एक एक देखते हैं। ठीक, एक एक में पहले देखते हैं दंडात्मक अपराध के बाद। अपराध के बाद क्या होगा, जब कोई अपराध कर देगा, छोटा या बड़ा, छोटा हो या बड़ा अपराध हो, छोटा या बड़ा, छोटा या बड़ा, जब अपराध कर देता है तो उसके नाम पर वारंट निकलता है, उसके नाम से वारंट निकलेगा। जब वारंट निकलेगा तो उसको 24 घंटे के अंदर पुलिस जो है मजिस्ट्रेट के सामने हाजिर करेगी। 24 घंटे में क्या होगा, जैसे आज पुलिस हमको गिरफ्तार कर ली, शाम को सुबह 10 बजे गिरफ्तार कर ली, तो कल सुबह वो कोर्ट में पहुंचा देगी 24 घंटा। देखिए मान लीजिए कि गिरफ्तार कर लिए पुलिस, अब जब गिरफ्तार करके पुलिस मजिस्ट्रेट के सामने लेकर जाएगी तब बीच वाला जो रास्ता होगा, जैसे मान लीजिए कि पुलिस सोची कि मैं 8 बजे जाऊंगा, 10 बजे पहुंच जाऊंगा, तो 8 रात भर तो थाने में रखेगी। जब 8 बजे जाएगा तो जाम लग गया, 10 बजे पहुंचना था वहां 12 बजे पहुंचे, लेकिन अब उसमें वो टाइम जो रास्ते वाला जो टाइम है वो गिनती नहीं होगा, बीच में छुट्टी आ गया वो अभी काउंट नहीं होगा। जैसे शनिवार को हमको गिरफ्तार कर ली, गिरफ्तार नहीं हमको थाने में बैठा दी, अब हमको 24 घंटे के बाद करना है, संडे आ गया, छुट्टी का दिन है, संडे, अब वो काउंट नहीं होगा, अब मंडे से काउंट होगा। पहले बहुत गड़बड़ी होती थी इसमें, 24 घंटे में हाजिर करने के लिए पुलिस बहुत गड़बड़ी करती थी, लेकिन अब हर थाने में सीसी कैमरा लग गया है, इससे पुलिस अब कुछ गड़बड़ी नहीं कर सकती। 24 घंटे में उसको हाजिर ही करना होता है, यदि 24 घंटे में हाजिर नहीं करती है तो आप उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं। यह हो गया अपराध के बाद वारंट, वारंट के बाद 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने खड़ा होगा। इसके बाद अपनी चॉइस से किसी वकील को रख लेंगे, अपने जो जो गिरफ्तार होगा तो भाई उसकी भी सुनने के लिए वकील होगा ना, तो वो वकील अपने पसंद का रखेगा, पुलिस के पसंद का नहीं, न जज के पसंद का, अपने पसंद का वो रखेगा वकील। अब मान लीजिए कोई बहुत गरीब है जिसके पास खाने को पैसे नहीं है, वो क्राइम कर दिया है, तो अब वो, वो क्या करेगा, तो उसके लिए सरकारी पुलिस, अरे सरकारी वकील जो हो, जिसको सरकार देती है तनख्वाह, वेतन देती है, तो अब वो सरकारी वकील उसकी तरफ से लड़ेंगे। वैसे सरकारी वो जो वकील होते हैं वो हार जाते हैं अक्सर, क्योंकि उनको पैसा तो मिलता रहता है, अब क्या ज़रूरत है जा एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए, तो प्राइवेट वाले ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो इसलिए जो गरीब है उसके लिए भी वकील, मतलब वकील करना जरूरी है। ये तो था साधारण दंडात्मक अपराध के बाद की बात, लेकिन एक है निवारक निरोध। निवारक निरोध को बोलते हैं अपराध होने से पहले, अपराध होने से पहले, अपराध होने से पहले, अपराध होने से पहले। देखिए, जब किसी के मात्र उपस्थिति से यदि कोई बड़ा क्राइम हो सकता है तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा बिना वारंट के, बिना दलील के, बिना वकील के, मतलब उसको बिना वारंट के गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उससे तीन महीने बिना किसी को बताए पुलिस अपने कस्टडी में रख सकती है। तीन महीने तक अपने कस्टडी में रख सकती है पुलिस। जैसे सबसे बड़ा उदाहरण में हम बताते हैं आपको, जब 370 धारा जब हटा कश्मीर से, तो उस समय जो इतने नेता थे कश्मीर के नेता, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, ये लोग नेता थे, इनको बिना इसी कानून के तहत, इनको निवारक निरोध के तहत इनको गिरफ्तार कर लिया गया और इनको गिरफ्तार करके हाउस अरेस्टिंग, तो नज़र बंद कर दिया गया, घर में ही बंद कर दिया गया और ये लगभग आठ नौ महीने तक बंद ही रहे, वो घर में बंद रहे। ऐसा क्योंकि सरकार हर तीन महीने के बाद इनकी एडवाइजरी कमेटी होती है, भाई जज से कुछ लेना देना नहीं। अब ये कानून है निवारक निरोध, जज क्या करेंगे इसमें? अब सरकार एडवाइजरी करेगी, जारी करेगी, नहीं नहीं इनके रहने से माहौल खराब हो जाएगा, इनको जेल में ही रहना चाहिए। तो ये आठ नौ महीने तक जेल में रह सकते हैं आराम से इस कानून के तहत। जो इस कानून के तहत गिरफ्तार हो गया तो वो जो बिना वारंट के तीन महीने तक तो बिना वारंट के गिरफ्तार हो जाएंगे कि इनकी उपस्थिति से कोई क्राइम ना हो। जैसे अभी जो कश्मीर में इन लोगों को जो कश्मीर के नेता थे उनको गिरफ्तार नहीं किया गया था तो क्या करते, कश्मीर में बवाल तो हो ही जाता ना। इसीलिए निवारक निरोध के तहत इसको गिरफ्तार किया जाता है। तो अभी यह है निरोध और गिरफ्तारी से संरक्षण। अब इसमें कुछ एक्ट हैं उनके बारे में समझते हैं। सबसे पहला एक्ट आया पीडीए 1950 से उन्नीस सौ उनहत्तर, ये तो खत्म हो गया है, अब नहीं है। ठीक, सबसे पहला कानून कौन आया है? पीडीए 1950 से उन्नीस सौ उनहत्तर। एक है अस्फा कानून, अस्फा उन्नीस सौ अंठावन से है, अभी तक एक्टिव है यह, नाउ इस समय भी है। यह सैनिकों के लिए है। यह अक्सर लगाया जाता है कश्मीर में। कश्मीर में ऐसे लगाया जाता है कि सैनिक कहीं किसी घर में कोई आतंकवादी घुस गया तो सैनिक क्या करेंगे, उनके घर में डायरेक्ट घुस कर पूछताछ करेंगे, इसलिए इसको लगाया गया अस्फा। उन्नीस सौ अंठानवे से है, अभी तक है यह कानून। एक है उपा उन्नीस सौ सड़सठ में आया, फिर खत्म नहीं अभी है, उन्नीस सौ सड़सठ में आया। इसका मतलब है कि डॉक्टर के ऊपर थूकना, चाहे जो बीसी है यूनिवर्सिटी की जो बीसी है उनके साथ मारपीट करने पर उनको उपा लगाया जाता है। उन्नीस सौ सड़सठ में आया, अभी तक है। और इसके बाद आया मीसा, ये मीसा है। जो मीसा कानून था, मीसा ये सबसे खतरनाक कानून था और सबसे ज्यादा मिस यूज होने वाला यह कानून है। मिस यूज होने वाला कानून, मिस यूज, सबसे ज्यादा मिस यूज इसी से, इसी को किया गया, मिस यूज किया गया सबसे ज्यादा मिस यूज। इसके तहत इंदिरा गांधी ने सभी विपक्षी नेताओं को जेल में डाल दिया था। भाई उसमें तो है ना निवारक में कि तीन महीने तक आप बिना वारंट के ही गिरफ्तार हो सकते हैं, बिना बताए हुए, राष्ट्रीय सुरक्षा के पहल से। तो इसी तरह मीसा के तहत इसको और लालू यादव की जो लड़की का नाम है मीसा है, इसीलिए रखा गया है मीसा कानून, काला कानून इसको बोला, विपक्षियों ने काला कानून बोला, इसको <coughs> उन्नीस सौ सतहत्तर में हटा दिया गया। इसके बाद एनएसए रासुका, रासुका को बोलते हैं, ये सबसे ज़्यादा मिस करने, मिस यूज कर, करने वाला ये है एक्ट है। और रासुका है राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, सुरक्षा कानून, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जो है यह एनएसए 1980 में लगा था, अभी भी है। और सबसे ज़्यादा लगने वाला कानून यही है। सबसे ज़्यादा ये होता है कि ज़्यादा ज़्यादा बौरई बा तो रासुका लगा दी, मतलब सही से रहो नहीं तो रासुका लग जाएगा आपके ऊपर, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून। और है टाडा, सबसे खतरनाक कानून, कानून टाडा है। और पोटा 2001 से चालू हुआ, ये खत्म हो गया है, ये भी नहीं है। उपा ये भी इसी का रूप था, पीडीए का रूप था, ये भी नहीं है, खत्म हो गया है। और इस समय देखिए जो है सामने अस्फा है, उपा है, मिसा है, नासा है, टाडा है, एनएसए। तो इसमें क्वेश्चन तीन से ज़्यादा आता है, ये तीनों, ये जो तीन है ना, ये तीनों ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा मिस यूज होने वाला कानून कौन है, मीसा है। सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा लगाया जाने वाला कानून कौन है, ये राष्ट्रीय सुरक्षा कानून। और टाडा सबसे खतरनाक कानून है जो इसको खत्म कर दिया गया है। उन सिर्फ 10 साल रहा, उन्नीस सौ पचासी में लगा, उन्नीस सौ पंचानवे में, पंचानवे में खत्म हो गया। सबसे खतरनाक कानून यही था, इसके तहत लोग जल्दी छूटते ही नहीं थे, बाहर ही नहीं आते थे। तो अब ये भी खत्म हो गया। तो अनुच्छेद जो 22 था ये समाप्त हो गया। अनु ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को देखिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।